आपको में अप्सेज़िव कंपल्सिव इस मिमारी के बारे में मानसिक मिमारी के बारे में पुड़े जानकारी देने वाली हो तो obsessive याने एक ही विचार दिमाग में गुमते रहना बार बार आना उसको obsessive या obsession कहते हैं और वो विचार पे अगर हमें action करने की इच्छा हो या फिर action करना ही पड़े तो उसे compulsion याने compulsive behavior कहते हैं और disorder याने बीमाली उधारण के तोर पे अगर मेरे दिमाग में आया कि मैंने कुछ बहुत बड़ी गलती की है और मुझे भगवान से माफी मांगने चाहिए अब ये अगर विचार continuous मेरे दिमाग में घुम रहा है तो इसे obsessive या obsession कहते हैं और अगर मैं इस विचार की वज़ा से सच में भगवान से माफी मांगू दस बार पैर पड़ू भगवान के या फिर कुछ आर्ती गाउ या कुछ भगवान की बुक्स पड़ू तो इसको compulsion ऐसा कहते है compulsive behavior तो ऐसा ये obsessive compulsive behavior है अब इस बिमारी में एक point ऐसा है कि इस बिमारी के वज़े से जो इनसान को तकलीफ होती है तो वो व्यक्ति ये पूरी तरह जानता है कि ये जो विचार है ये निरर्थक है इसका कोई अर्थ नहीं है लेकिन फिर भी ये विचार आते हैं उन विचा विचार आते हैं वो रोकना चाहती है लेकिन फिर भी वो रोकते नहीं रुकते ही नहीं और इसकी वज़े से उन्हें तकलीफ होता है अब ये एक से दो प्रतिशत लोगों में पाया जाता है औरतों के मुकाबले पुर्षों में ये विमारी ज्यादा पाई जाती है और अब ये लक्षणों के हिसाब से अलग-अलग OCD को अलग-अलग भागों में बाटा गया है तो मैं आपको एक-एक करके उसके बारे में जानकरी होगी पहला है fear of contamination याने गंदगी का डर लगना इस प्रकार में उस व्यक्ति को ये डर लगा रहता है कि मुझ पे गंदगी न आ जाए और वो गंदगी अवोएड करने की कोशिश करता है और continuous यही विचार उसके दिमाग में रहते हैं अगर कही यूरीन दिख गई या फिर स्टूल रस्ते से जाते जाते पैर आजू-बाजू में दिख गया तो उसके दिमाग में यही रहता है कि अगर मेरे पैर को ल continuous हाथ दोना पैर दोना या फिर कपड़े बदलना ऐसा उसका शुरू हो जाता है दूसरा यही चेकिंग काफी लोगों को continuous चेकिंग करने की आदत होती है जैसे दर्वाजे का लाच लगा की नहीं गयास का नॉब बंद किया की नहीं या फिर गीजर बंद किया तो चेक करना 10-10 बार 15-15 बार वो गीजर चेक करते रहते है या फिर नॉब चेक करते है गयास का मेरा एक पेशन्ट है उसको यह चेकिंग का तकलीफ है तो वो हर रोज घर में सब चीजे 10-10 बारा बार बार चेक करता है उसमें उसका काफी टाइम निकल जाता है लेकिन जब तक उसका सम कि मैंने शायद गिजर का स्विच बंद नहीं किया है और वो थोट इतना इंटेंस था कि उसको कुछ काम ही नहीं करने दिया वो थोट ने और उसको हाफ डे लेके तुरंट धर पे आके वो गिजर का बटन चेक करना पड़ा दो इतनी तीवर ता कुछ लोगों में होती है तीसा है सेकशयल फोट्स, कुछ लोगों में सेकशालीटी को लेके फोट्स आते हैं जैसे ऊंट फिल्म्स देखके फॉट्स आना, continuous विचार उसके बारे में दिमाग में को ऊतरेना या photograph देखके sexual thoughts आना या फिर औरतों के या पुर्शों के private parts को देखके sexual thoughts आना और वो thoughts continuous आते रहते हैं उसके ज़से उनको distress भी होता है लेकिन वो thoughts रुखते ही नहीं है उसमें और एक है कि excessive cleaning याने किसी-किसी को हर चीज को clean करने की आदत होती है उनको ऐसा लगता है कि थोड़ी भी गंदगी नहीं चाहिए जैसे अगर पानी का छीटा भी कपड़ों पे उड़ गया तो वो सब कपड़े वापस दोते हैं वो एक बार नहीं दस-दस बार कपड़े दोते हैं फिर बरतन पे अगर कुछ छीटे उड़ गई तो वो फूरे बरतन घर के साफ करते हैं या फिर थोड़ा साभी घर में किसीने कच्रा लाया पेरों की वज़से तो वो पूरा घर धोके साफ करना वो दस-दस बार साफ करना या फिर curtains या फिर bed sheets निकाल निकाल के साफ करना ये एक problem है उसमें एक होगा है symmetry इन्हें सब चीजें वही की वही वही जगह पे चाहिए वही order में चाहिए अगर थोड़ा भी इदर उदर हुआ तो वह जमता नहीं है यांइ पीलो ये direction में और ये direction में चाहिए कि ये बरतन ये direction में और ये direction में चाहिए पाइलिंग चहिए रहता है उपो, होर्डिंग है, जिसमें काफी लोगों में घर में कच्रा जमा करने की आदद होती है, यानि छोटी-छोटी चीजें जो उनको लगती है कि जमा करके रखनी चाहिए, वो लेके आते हैं, और वो घर में पूरा रूम भर जाता है, घर भर जा भगवान को गाली देने की इच्छा होना, continuous गालिया भगवान को लेके निमाग में आना या फिर ऐसा लगना की मुर्ती उठा के फेक बूप, वो विचार continuous गूपते रहते हैं या फिर 10-10 बार 15-15 बार भगवान के पैर पढ़ना, या फिर वो आती करना, पुझा करना continuous उनका समाधान होने तक वो पुझा करते रहते हैं तो ये religious thoughts है, एक obsessional fears होते है, या किसी लोगों में उनके दिमाग में ये चलता रहता है कि मुझे heart attack आ जाएगा और मैं मर जाओंगा, या फिर मैं मेरे बच्चे को माड़ा होगा, या फिर मेरा accident हो जाएगा और वो thought continuous उनके दिमाग में आते रहते हैं, भले वो रोखने की कोशिश करें, वो जानते हैं कि ये thought सही नहीं है फिर भी वो दिमाग में आते रहते हैं, तो ये थे कुछ प्रकार OCD के इसके आगे मैं दुसरे पार्ट में आपको OCD के वज़ा से हमारी जिन्दगी में, रोज बरा जिन्दगी में होने वाली तकलीफ या फिर OCD की वज़ा से और कौन से मानसिक बीमारिया हो सकती है और उसके ट्रीटमेंट क्या है, इसके बारे मैं जान करेंगे झाल